साधक नरेंद्र साहू ने एक प्रश्न किया है और प्रश्न से पहले उन्होंने अपना परिचय दिया है। मैं एक योग साधक हूँ। योग साधना करते समय हमारा ध्यान कहाँ केंद्रित होना चाहिए? और अगली बात उन्होंने कही है कि योगासन में हमें कितनी देर, किसी भी आसन में कितनी देर रुकना चाहिए। यह प्रश्न इतना सामयिक है कि लगा कि सबके काम का है तो आज इसको ले लिया जाए, क्योंकि हम लोगों को जो परिचय सुनने को मिलते हैं वो अक्सर कोई पदनाम से मिलते हैं, और जिनका कोई पदनाम नहीं तो वो भूतपूर्व नाम से भी अपना परिचय कराते रहते हैं, क्योंकि उनका भविष्य शायद अब नहीं है। लेकिन भगवान कृष्ण श्रीमद् भगवद गीता में कहते हैं कि तपस्विभ्यो अधिको योगी ज्ञानिभ्यो मे मतोधिकः कर्मिभ्यश्चाधिको योगी तस्मात् योगी भवार्जुन है। अर्जुन को योग गुरु होने की बात नहीं कह रहे हैं, अर्जुन को वो बहुत बड़ा योद्धा होने की बात भी नहीं कह रहे हैं। वो कह रहे हैं कि तू सिर्फ योगी बन, उससे तुझे जीना आ जाएगा। हर परिस्थिति में किस तरह से कुशलतापूर्वक जिया जा सकता है वो तो सीख लेगा। और उसको स्टैब्लिश किया उन्होंने, तपस्वीभ्यो अधिको योगी, कि तपस्वी होना अच्छी बात है, लेकिन तपस्वी से भी, तप से भी अधिक बड़ी चीज़ है योगी होना, क्योंकि तप तो योग का एक बहुत छोटा सा अंश है। ज्ञानिभ्यो में मतोधिक है कि मेरा मत यह है कि ज्ञानी से भी बड़ा महत्वपूर्ण है योगी होना, क्योंकि excellence unapplied is no better than a burden on your life. आपने ज्ञान प्राप्त कर लिया, बहुत ज्ञान प्राप्त कर लिया, लेकिन आपके काम सिर्फ उतना आएगा जिसको आपने जीवन में आत्मसात कर लिया, और फिर उसके साथ अहंकार भी जुड़ जाता है बहुत बार। इसलिए वो ज्ञानी होने को भी छोटा मानते हैं, क्योंकि ज्ञान की पराकाष्ठा भी यही है कि वो हमें योगी बना दें। गंगा की यात्रा की पराकाष्ठा इसमें है कि वो हमको समंदर बना दें।
व्यष्टि से समष्टि का रास्ता मिल जाए। और फिर तीसरी चीज़ वो और कहते हैं, कर्मिभ्यश्चाधिको योगी, कि हमें मेहनत कश होना चाहिए, पुरुषार्थी होना चाहिए, लेकिन हमारा पुरुषार्थ भी हमें नदिया से समंदर की तरह से योग में मिला दे। तो इसलिए तू योगी बन। तो आप योग साधक हैं, ये आपकी सबसे बड़ी गौरवशाली उपलब्धि है। जैसे हमारी देश के नागरिक के नाते सबसे बड़ी गौरवशाली उपलब्धि क्या है कि हम देश के नागरिक हैं। नागरिक ही होना सबसे बुनियादी चीज़ है। वो अगर होंगे तो हम कुछ भी बन सकते हैं। प्रोफेसर बन जाएंगे, मंत्री बन जाएंगे, प्रधानमंत्री बन जाएंगे, राष्ट्रपति बन जाएंगे, क्योंकि एक नागरिक राष्ट्रपति बना सकता है, प्रधानमंत्री बना सकता है। प्रधानमंत्री नागरिक नहीं बना सकता किसी को। तो हमारा जो मूल परिचय है वो है योग साधक होना। योग साधक हैं तो जिस स्तर पर हमारी साधना चल रही है उस स्तर पर अपने आप ही उसके अलग आकलन होता रहता है। तो अब बात आती है ये कि योग आसन करते समय हमारा ध्यान कहाँ केंद्रित होना चाहिए। ध्यान ही आधार है हमारी किसी भी सफलता का। योगाभ्यास और योगासन करना दो अलग-अलग चीज़ें हैं। योगाभ्यास में समग्रता है, उसमें आसन, प्राणायाम, बंध, मुद्राएं, जो जो कुछ है, और इससे भी ज़्यादा यम नियम, और उससे भी ज़्यादा गुरुपदिष्ट मार्गेण, कि गुरु ने हमें क्यों सिखाया योग, उस लक्ष्य की प्राप्ति के लिए जो जो कुछ करना है वो सब योगाभ्यास में आता है। यानी जो कुछ हमने योग विद्या में सीखा है उसको अपने व्यवहार में लाना, 24 घंटे लाना। भगवान जब कहते हैं कि तस्मात् योगी भवार्जुन है, इसका मतलब ये नहीं है कि एक क्षण विशेष के लिए योगी है। No, be a yogi round the clock. हर समय खावत पीवत सोवत जागत नेकु बिसर नहीं जाए, खटकत रहत भाल जो हृदय में दर्दी के दर्द समाए। हर समय हमें अपनी योग योगी होने का, योग साधक होने के स्वरूप का भान ऐसे बना रहना चाहिए जैसे किसी पीड़ित व्यक्ति के हृदय में पीड़ा समाई रहती है। तो लेकिन जब हम कहते हैं योगासन की बात, तो उसमें सिर्फ आसन है। आसन में भी हमारा ध्यान कहाँ केंद्रित रहना चाहिए?
ये इस बात पर निर्भर करता है कि हमें किस उद्देश्य से उस आसन को करना है। उदाहरण के रूप में एक आसन है सर्प आसन। अब सर्प आसन हमारी स्पॉन्डिलाइटिस को भी ठीक करता है। सर्पासन हमारी रीढ़ की लचक बढ़ाता है। सर्प आसन हमारे जो थायराइड ग्लैंड है उसको ठीक करता है, टॉन्सिल्स को भी ठीक करता है। सर्प आसन रक्तचाप को भी प्रभावित करता है। सर्प आसन हमारी नाभि के संतुलन को भी बनाता है, यानी नाभि को डिगने नहीं देता है। इतने सारे फायदे हैं और भी बहुत सारे हैं, क्योंकि सर्प आसन के प्रकारांतर भी हैं। तो हमें ये देखना है कि हम किस उद्देश्य से उसको कर रहे हैं। अगर हम नाभि के लिए कर रहे हैं तो नाभि पर ध्यान होना चाहिए। अगर स्पॉन्डिलाइटिस के लिए कर रहे हैं तो हमारा जो एटलस रीजन है, यानी रीढ़ का ऊपरी छोर, गर्दन के नीचे वाला हिस्सा, दोनों कंधों के बीच का हिस्सा, उसके ऊपर हमारा ध्यान होना चाहिए। अगर हम दीर्घ प्राणता के लिए कर रहे हैं, लंग्स के लिए कर रहे हैं, तो फिर हमारा ध्यान कुंभक के ऊपर होना चाहिए। जिस चीज़ को आप पाना चाहते हैं आपका ध्यान वहीं होना चाहिए। सुंदरता भी पाते हैं हम सर्पासन से, तो उसके लिए हमारा ध्यान अपने आभा मंडल पर होना चाहिए। जो आप पाना चाहते हैं जीवन में, उस पर ध्यान केंद्रित करें तो आप वो ही बनते चले जाते हैं। ये मैंने एक उदाहरण दिया है, अनेक उदाहरण इस तरह के हैं, लेकिन बात सिर्फ इतनी है कि किस उद्देश्य से हम अभ्यास कर रहे हैं, उस अभ्यास में गुरुजी ने आपको कैसे बताया कि इस हिस्से पर केंद्रित ध्यान केंद्रित करने से आपको सर्पासन का अभिलषित लाभ मिलेगा, तो आप उसको करिए। और हर आसन में इस चीज़ को ध्यान रखना है हमको। फिर अगर आप सिर्फ इसलिए कर रहे हैं कि मैं तो बिल्कुल ठीक ठाक हूँ, मुझे तो अपना अभ्यास गहराना है, तो फिर ध्यान कहाँ केंद्रित हो? आनंद में। यानी आप अगर आसन में रुक रहे हैं, सहज श्वास में रुक रहे हैं या कुंभक में रुक रहे हैं, तो हमारा ध्यान ओम इति एकाक्षर ब्रह्म पर केंद्रित होना चाहिए।
ओम पर ध्यान अगर केंद्रित होता है तो आपको अलग से मंदिर, मस्जिद, गुरुद्वारा जाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। ध्यानावस्थित तद्गतेन मनसा पश्यन्ति यम योगिनो यस्यान्तं न विदुः सुरासुरगणा देवाय तस्मै नमः। सब लोग उसी को ध्यान करते हैं। तो हर श्वास ओम बन जाए, इसमें आसन की सार्थकता है। पीड़ा भी घटेंगी, अभ्यास गहराएगा, तेजस्विता बढ़ेगी, जीवनी शक्ति बढ़ेगी और सबसे बड़ी चीज़ है कि रूहानियत बढ़ेगी, जो कि योग का उद्देश्य है। अब आपका दूसरा प्रश्न आता है कि आसन में कितनी देर रुकना चाहिए। ये भी हमारे उद्देश्य से ही प्रेरित होता है, क्योंकि आसन के लिए अगर हमें सिद्ध करना है आसन को, तो यौगिक ग्रंथ कहते हैं कि जिस आसन में आप तीन घंटा दस मिनट टिक सकते हैं तो वो आसन आपका सिद्ध हो जाता है। साफ सी बात है कि जो हमारे अभ्यंतर अंगों के ऊपर उसका प्रभाव पड़ता है सो तो पड़ता ही है, लेकिन इतने लंबे समय के लिए आसन में टिक रहने का मतलब है कि आप उतनी देर तक पीड़ा रहित अवस्था में आकर के ध्यानावस्थित हो सकते हैं। और जिसका ध्यान इतना गहरा है, जो इतना रे थोड़ी देर के लिए लोहा चुंबक से लगता है तो उसमें चुंबकत्व आ जाता है, वो भी दूसरी पिन को पकड़ने लगता है, जैसे लोहा पकड़ता है, भले ही थोड़ी देर के लिए पकड़े, लेकिन अगर उसके अंदर पूरी तरह से चुंबक के साथ एसोसिएशन बना रहे तो वो उतनी देर चुंबक ही बना रहता है। ऐसे ही हम तीन घंटा दस मिनट अगर हम एक आसन में अवस्थित होने का पीड़ा रहित सहज भाव में बिना विचलित हुए रुकने का अभ्यास कर लेते हैं तो फिर ध्यान की साधना बहुत ज़्यादा गहरा गई है, इसका लक्षण यही है। तो इसलिए वो सिद्ध होगा और सिद्धि में जो जो उसकी उपलब्धियाँ हो सकती हैं वो सहज रूप में होंगी, वो मांगे से नहीं होती हैं। लेकिन यहाँ एक चीज़ और कही गई कि हमें लक्ष्य तो है सिद्धि, लेकिन अगर हर समय सिद्धि पर ही ध्यान रहेगा तो अभ्यास से ध्यान हट सकता है। इसलिए जब अभ्यास कर रहे हैं तो अभ्यास में ही ध्यान करें, क्योंकि ये तो हमें पता चल ही गया है। हम जब सोच लेते हैं कि हमको रेलवे स्टेशन या एयरपोर्ट पर पहुंचना है इतने बजे, तो आप घर से निकलते हैं, लेकिन अगर आप रास्ते में एयरपोर्ट एयरपोर्ट ही सोचते चले जाएंगे तो दुर्घटनाएं हो सकती हैं।
गलती हो सकती है, चूक हो सकती है और उस चूक से नुकसान होता है। ऐसे अभ्यास में भी है। हमारा योगाभ्यास प्रयोजनम अनुद्देश्य मंदोपि न प्रवर्तते। बिना उद्देश्य के तो कोई मूर्ख भी काम नहीं करता है। हमारा योगाभ्यास करने का निश्चित उद्देश्य है। किसी का उद्देश्य कोई ख़ास तरह की छोटी सी बीमारी दूर करना है, किसी का उद्देश्य बड़ा है। जो भी उद्देश्य है वो सोच करके हम अभ्यास में आ गए तो उसके बाद अभ्यास जो है वो प्रधानता है। अगर उस समय अभ्यास में मन नहीं हम लगाएंगे, जब हम श्वास लेने की बात कर रहे हैं तो श्वास लेने में मन नहीं लगाएंगे तो उसमें परफेक्शन नहीं आ सकता। जब परफेक्शन नहीं आएगा तो उसके परिणाम में परफेक्शन कैसे होगा? तो हम क्रिया को कितने समर्पण भाव से और कितने समग्रता के साथ करते हैं, इस पर ही ये निर्भर करता है कि हम अपने लक्ष्य पर कितना सही, सुरक्षित और समयबद्ध तरीके से पहुंच सकते हैं। तो आसन में कितनी देर रुकना चाहिए, उसमें दो तीन बातें आप समझ सकते हैं। वैसे पहली बात यह है कि जब हम लंबे समय तक किसी आसन में रुकने का अभ्यास करते हैं तो फिर हमको उसमें सहज श्वास रखना चाहिए। सहज श्वास रखते हुए आप अधिक देर तक आसन में रुक सकते हैं। लेकिन जो क्रियाएं आपने निर्धारित की हैं उन सभी क्रियाओं को हमें उन सब का लाभ लेना है। तो a fair share of time should be allotted to each and every yogic practice. केवल शीर्ष आसन को ही मैं बहुत लंबा करने लगूं तो उसके नुकसान हो सकते हैं, क्योंकि बाकी शरीर भी उसमें सहयोगी होना चाहिए। अगर हम केवल रीढ़ की लचक के लिए ही अभ्यास करते रहते हैं और बाकी जो हमारे अंग हैं अभ्यंतर, भीतर के शरीर के, जो बाहर से चमड़ी दिख रही है इसके अंदर वाले अंग, उन पर फोकस नहीं करते हैं तो फिर हमारी क्रिया पूर्ण नहीं होती, क्योंकि सभी अंगों के साथ में जस्टिस होना चाहिए। तो जो अभ्यास हम करें उसमें पहली बात तो ये हुई कि अगर सांस रुका हुआ है, सॉरी, अगर सांस चल रहा है तो फिर समयावधि धीरे धीरे बढ़ाइए और बाकी स, मतलब सभी आसनों की बढ़ाइए एक जैसी ही। और अगर आपको कुछ अभ्यास आपके शिक्षक ने, इंस्ट्रक्टर ने, गुरुजी ने ये बताए हैं कि नहीं ये आसन आपको अधिक समय तक करना है या ये अधिक फ़ायदेमंद है, किसी को मान लिया लंग्स की प्रॉब्लम है, दमे की प्रॉब्लम है, ब्रोंकाइटिस की प्रॉब्लम है, तो उसका मुख्य जो फोकस होगा, मुख्य जो ध्यान होगा वो अपने ब्रोंकाइटिस पर होगा। तो उससे संबंधित जो उनको क्रियाएं दी हैं, वो चाहे सर्प आसन दिया, चाहे मत्स्य आसन दिया, चाहे गोमुख आसन दिया, तो उन आसनों में अधिक समय देंगे, बाकी आसनों को थोड़ा कम समय दे देंगे।
तो ऐसे ही जब हमें उसमें अधिक देर रुकना है तो फिर श्वास जारी रखने वाला अभ्यास होना चाहिए। जिन आसनों में हमें श्वास भर कर के रुकना है किसी विशेष परिस्थिति की वजह से गाइडेड प्रैक्टिस में, तो फिर उसमें समयावधि महत्वपूर्ण नहीं होती, उसमें बारंबारता महत्वपूर्ण होती है कि हम कितनी बार उसको रिपीट करें। तो उसको अधिक बार रिपीट कर लीजिए। बहुत सी बार ऐसा भी होता है कि किसी आसन में हम अधिक देर रुकना चाहते हैं लेकिन अधिक देर संतुलन नहीं बन पाता है। अश्वत्थ आसन में आप रुकना चाहते हैं, अधिक देर संतुलन नहीं बनता है, तो उस अवस्था में, या बक आसन में रुकना चाहते हैं, पद्म बक आसन में रुकना चाहते हैं, अधिक देर संतुलन नहीं बनता, तो उसका तरीका ये होता है कि आप उसको अधिक बार दोहरा लें और जितनी देर रुकें तो उसमें श्वास को रोक करके रुकें। प्राय संतुलन के आसन जो मयूर आसन है, बक आसन है, पद्मासन है, इवन शीर्षासन है, तो उसमें अधिक देर तक रुकने में आपको गिरने का डर लगा रहता है। तो इसलिए अच्छा हो कि उसको थोड़ी देर करें, फिर उसके बाद नॉर्मल हो जाएं। और श्वास भर कर के जब रोक करके करेंगे तो आपका संतुलन अच्छे से बनने लगेगा, क्योंकि श्वास का जो आना जाना है वो भी आपका ऐसे ही संतुलन बिगाड़ता है जैसे तराजू हवा के झोंके से भी उसके पलड़े लड़खड़ाते रहते हैं। और जब बहुत कीमती चीज़ तोलनी पड़ती है तो फिज़िकल बैलेंस आप उपयोग करते हैं, उसको ऐसे कांच के बक्स में रखते हैं कि हवा वहाँ ना हो, जिससे कि सही भार हो। तो ऐसे ही जब हम सांस को लेते निकालते हैं तो हमारा संतुलन बिगड़ेगा, क्योंकि भार कुछ कम होगा, भार कुछ बढ़ेगा। वायु में भी भार होता है, तो इस बात को हमें जानना है। तो उस स्थिति में पहले सांस भर करके रोक करके अभ्यास करें, उसके बाद जब आपका संतुलन बनने लगे फिर आप रुक करके निरंतर सांस भी ले सकते हैं। ये बिल्कुल ऐसे ही समझ लीजिए, जब बचपन में साइकिल चलानी सीखी थी ना हमने, तो हमारा ध्यान पूरा साइकिल के हैंडल पर होता था और पूरी ताकत हम उसमें लगा करके रखते थे, फिर भी हम गिरते रहते थे। लेकिन धीरे धीरे हमने गति के साथ उसका संतुलन बनाना सीख लिया, फिर तो इतना अच्छा हो गया कि आप हैंडल छोड़ करके भी साइकिल चला लेते हैं। तो ऐसे ही आसनों में है। तो आपका प्रश्न बहुत अच्छा है, बहुत उपयोगी है और मैं समझता हूँ कि आपको आपके काम की जानकारी इसमें मिल गई होगी। बस आपका जो परिचय है कि मैं योग साधक हूँ, इस परिचय को मत मरने दीजिएगा, ये आपकी बहुत बड़ी उपलब्धि है।